देखी होगी आप सबने हमारी रिपोर्ट की हेडलाइन, जिसमें हमने लिखा है कि अमृता सिंह से तलाक के बाद और Kareena Kapoor खान से शादी करने से पहले आखिर किस महिला के साथ जुड़ गया था Saif Ali Khan का रिश्ता, लेकिन ये रिश्ता टूट गया था तकरीबन दो साल बाद। दरअसल Saif Ali Khan अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर अक्सर चर्चा बटोरते हैं। ऐसे में आज हम बात करने वाले हैं 12 साल बड़ी अमृता सिंह को लेकर, जहां पर Saif Ali Khan की पहली पत्नी थी अमृता सिंह, जिनके साथ 13 साल की शादी अपनी सहमति के साथ तोड़ ली थी। ऐसे में अमृता के साथ शादीशुदा होते हुए भी Saif Ali Khan Italian model Rosa Catalano के साथ रिलेशनशिप में आ गए थे। खबरों की माने तो सैफ और रोजा की पहली मुलाकात केन्या में हुई थी। इसके बाद दोनों की कुछ अच्छी मुलाकातें हुई, दोनों के बीच प्यार शुरू हुआ और ये प्यार इटली से इंडिया आ गया। इंडिया आने के बाद रोजा को पता चला कि सैफ की अमृता से शादी टूट चुकी थी और वो दो बच्चों के पिता थी। सैफ के बच्चे सारा अली खान और इब्राहिम अली खान के साथ भी रोजा की काफी अच्छी बॉन्डिंग हो गई थी। एक इंटरव्यू में रोजा ने यहाँ तक कि कह दिया था कि दोनों बच्चे इंडिया में सेटल होने में उनकी काफी मदद भी कर रहे थे। उधर सैफ के साथ रोजा के रिश्ते तकरीबन दो साल तक अच्छे रहे, लेकिन बाद में दोनों का ब्रेकअप हो गया। ब्रेकअप की वजह से रोजा काफी ज्यादा टूट गई थी। इंटरव्यू में रोजा ने कहा था कि मैंने अपने आप से पूछा था क्या और क्यों हुआ, लेकिन एक शख्स आगे बढ़ता है और पाता है सब कुछ शॉकिंग है। साथ ही आप ये नहीं जानते कि सामने वाला सही कर रहा है या फिर गलत। रिश्ते में दोनों के एफर्ट्स लगते हैं, ये किसी एक की बस की बात नहीं है, नहीं तो चीजें बिगड़ सकती है। ब्रेकअप के बाद सैफ के फाइनेंशियल सहायता मिलने के बाद रोजा भड़क गई थी और उन्होंने इसका खंडन करते हुए कहा था कि सैफ मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं कर रहा है, मैं ब्रेकअप के बाद से इंडिया में इसलिए रुकी हूँ ताकि मैं काम कर पाऊँ और अपने बिल और रेंट भर पाऊँ। मैं आपको साफ कह देती हूँ कि इंडिया में मेरे बिल किसी और ने नहीं भरे थे, बल्कि मैंने खुद भरे थे। next9Life की रिपोर्ट।